तो गाइस यार Free Fire Advance Server को आपने डाउनलोड तो कर लिया है, लेकिन यहाँ पर activation code invalid please enter again करके एरर आ रहा है और आप एडवांस सर्वर पे लॉगिन नहीं कर पा रहे हो।
है।
ये जो प्रॉब्लम है बहुत सारे बंदे के साथ हो रहा है और ऐसे में आपको लग रहा है एक्टिवेशन कोड ही गलत होगा। तो गाइस ये जो प्रॉब्लम है मेरे साथ भी हो रहा था, लेकिन मैंने एक्टिवेशन कोड सक्सेसफुल कर लिया है और मैं आसानी से एडवांस सर्वर पे लॉगिन हो पाया हूँ।
का।
आप देख सकते हो मैं कितना आसानी से जो है अपना एडवांस सर्वर पे लॉगिन हो पाया हूँ और आप देख सकते हो यहाँ पे मुझे कितना सारा डायमंड वगैरह भी मिल रहा है। तो गाइस यार अगर आपके साथ भी ये प्रॉब्लम हो रहा है तो मैं आपको 110% सटीक सॉल्यूशन बताऊंगा, जिसको करने के बाद आपका 110% ओपन हो जाएगा, मतलब Free Fire Advance Server पे आप आसानी से लॉगिन कर सकते हो। तो सॉल्यूशन की तरफ बढ़ने से पहले इस वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर से कर देना और चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर से कर देना। देखो गाइस मैं जो बोल रहा हूँ इसको ध्यान से सुनना और आप बारीकी से देखना, तभी आपको समझ में आएगा, स्किप जरा सा भी मत करना। देखो guys Free Fire Advance Server का Activation Code Advance Server के आने के एक सप्ताह पहले ही आ जाता है और जैसे ही आता है मैं सबसे पहले आपको इन्फॉर्म कर देता हूं। और गाइस उस एक्टिवेशन कोड को संभाल करके कॉपी करके कहीं अच्छा जगह पे रख लेना होता है और जैसे ही एडवांस सर्वर आता है जल्दी से डाउनलोड करने के बाद आपको एक्टिवेशन कोड को वहां पे डालना होता है। जैसे ही एडवांस सर्वर आए फर्स्ट तीन घंटा के अंदर ये सब प्रक्रिया करना होता है। जितना जल्दी आप डाउनलोड करके एक्टिवेशन कोड को डालोगे उतने ही आसानी से आप एडवांस सर्वर पे लॉगिन हो सकते हो। अगर आप ऐसा नहीं करते हो तो आपको काफी सारे प्रॉब्लम देखने को मिलेंगे और हो सकता है कि आप लॉगिन भी ना कर पाओ। देखो गाइस मैं जो बोलना चाह रहा हूँ आप ध्यान से सुनना और समझना। अगर आपका Activation Code Invalid Problem आ रहा है, इसका मतलब है कि एडवांस सर्वर पे जितने लोगों को लॉगिन होना था हो चुके हैं, या तो आपका एक्टिवेशन कोड को कोई दूसरा यूज कर चुका है। अब आप एडवांस सर्वर पे लॉगिन नहीं हो सकते हो, आपको नेक्स्ट एडवांस सर्वर आने का वेट करना होगा, मतलब कि OB38 का एडवांस सर्वर आने का वेट करना होगा और उस टाइम इस तरह का कोई भी गलती मत करना। इसलिए मैं हमेशा बोलता हूं कि चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और, और ऑल नोटिफिकेशन ऑन करके रखना। इस तरह का अपडेट आपको सबसे पहले मिलता है। देखो गाइस मैं ज्यादा घुमाता फिराता नहीं हूँ बाकी यूट्यूबर की तरह, मैं सीधा सीधा बात करता हूँ। खैर छोड़ो इन बातों को, मुझे जो सोल्यूशन देना था मैंने दे दिया और होप करता हूँ कि आपको सोल्यूशन मिल गया होगा। मैं मिलता हूँ ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।